हेलो स्टूडेंट्स, मैं Aziz Bohra आप सभी का apna wala यूट्यूब चैनल में स्वागत करता हूं। आज की इस वीडियो से और यूट्यूब से मेरी जो भी अर्निंग होगी उसका टेन परसेंट गरीब बच्चों को फ्री एजुकेशन प्रोवाइड करने में किया जाएगा, तो सपोर्ट करते रहिए। तो आज हम नाइन्थ क्लास science का जो physics का चैप्टर है, chapter number nine force and laws of motion, उसका ncert की बुक में गिवन example no. 9.7 सॉल्व करेंगे। बहुत ही ईजी वे में, बहुत ही अच्छे से मैं बताने वाला हूँ, इसलिए इस वीडियो को पूरा देखिएगा। उस, इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर अभी तक आप लोगों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिएगा ताकि नए वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको समय पर मिलते रहे। अगर ये वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कर दीजिएगा, पसंद ना आए तो डिसलाइक कर दीजिएगा। और अगर इस वीडियो से रिलेटेड आपको कोई डाउट हो तो डाउट कमेंट में आप हमसे पूछ सकते हैं, कोई सजेशन हो तो अभी कमेंट कर सकते हैं। तो क्या है स्टेटमेंट हमारे एग्जाम्पल नंबर 9.7 का, तो स्टेटमेंट पढ़ते हैं। A girl of mass forty kilogram jumps with a horizontal velocity of 5 meter per second onto a stationary cart with frictionless wheel. जो हमारे यहाँ पर क्या गिवन है, हमें कहा है कि एक गर्ल है, ठीक है, मेरी ड्राइंग बहुत ही ख़राब है तो थोड़ा सा एडजस्ट कर लेना। ये एक गर्ल है, ये गर्ल क्या हुई, इसके मास, इस गर्ल का मास हमें कितना गिवन है, 40 किलोग्राम। तो यहाँ पर हम ये लिख लेते हैं किसकी वैल्यू, एम वन। तो एम वन की वैल्यू कितनी गिवन है हमें, 40 के जी, ठीक है। अब उसके बाद हमें क्या कहा है कि ये जो गर्ल है जंप हुई, किस पर जंप हुई, एक स्टेशनरी कार्ट पर। एक स्टेशनरी कार्ट है यहाँ पर, सपोज करो, ठीक है, यहाँ पर एक स्टेशनरी कार्ट है, इस कार्ट में क्या लगे हुए, व्हील्स लगे हुए हैं, और व्हील्स कैसे है, फ्रिक्शनलेस व्हील। यहाँ पर हमें कहा है कि ये फ्रिक्शनलेस व्हील है। ऐसा क्यों कहा है कि अगर यहाँ पर फ्रिक्शनलेस व्हील नहीं होते तो यहाँ पर फ्रिक्शन आ जाता, फ्रिक्शनल फोर्स होता, फ्रिक्शनल फोर्स होता तो यहाँ पर एक एक्सटर्नल फोर्स आ जाता। जो फ्रिक्शनल फोर्स है वो क्या आ जाता हमारा एक्सटर्नल फोर्स। लेकिन यहाँ पर क्या कहा है, फ्रिक्शनलेस व्हील है, मतलब यहाँ पर कोई एक्सटर्नल फोर्स नहीं है। फिर उसका आगे क्या कहा है, the mass of cart is three K G. ये जो कार्ट है, इस कार्ट का मास कितना गिवन है हमें, थ्री के जी। तो मतलब वो हम कंसिडर कर लेते हैं किसकी वैल्यू गिवन है, एम टू। एम टू की वैल्यू कितनी गिवन है हमें, थ्री के जी। हमें गर्ल की क्या गिवन थी, वेलोसिटी कितनी है गर्ल की, वेलोसिटी फाइव मीटर पर सेकंड। तो गर्ल की ये क्या हो गई, इनिशियल वेलोसिटी। इनिशियल वेलोसिटी को हम किससे रिप्रेजेंट करते हैं, यू से। तो गर्ल की इनिशियल वेलोसिटी तो हमने उसको रिप्रेजेंट कर दिया you one. तो you one की वैल्यू हमें गिवन है कितनी, फाइव मीटर पर सेकंड। तो यहाँ मैंने लिख दिया फाइव मीटर पर सेकंड। अब ये जो कार्ट है, कार्ट कैसा है, स्टेशनरी। स्टेशनरी मतलब रेस्ट में है, रेस्ट में मतलब उसकी वेलोसिटी कितनी हो गई, ज़ीरो। मतलब जो कार्ट है उसकी velocity U two is equal to कितनी गिवन है हमें, ज़ीरो। फिर उसके बाद हमें क्या कहा है, हमें कहा है what is her velocity as the cart starts moving. अब देखो क्या हुआ, कार्ट रखा हुआ था यहाँ पर, गर्ल क्या हुई, दौड़ते दौड़ते आई और उसने क्या किया, उस कार्ट के ऊपर जंप कर दिया। किस वेलोसिटी से जंप किया, किस वेलोसिटी से आ रही थी वो, 5 मीटर पर सेकंड की वेलोसिटी से आ रही थी। तो देखो यहाँ प्रैक्टिकल ये बात है कि अगर हम रन करते हुए आ रहे हैं, हम दौड़ते हुए आ रहे हैं और कहीं पर कोई स्टेशनरी कार्ट रखा हुआ है, उसके अंदर नीचे व्हील्स लगे हुए हैं, हम दौड़ते दौड़ते आए और उस कार्ट के ऊपर अगर जंप करें तो हम उस कार्ट के साथ क्या करने लगेंगे, मोशन करने लगेंगे। हम उस कार्ट के साथ, इस गर्ल इस कार्ट के ऊपर जंप हुई तो ये कार्ट और गर्ल, गर्ल दोनों मिलकर क्या करने लगेंगे, मोशन करने लगेंगे। तो हमें ये बताना है कि what is her velocity as the cart start moving, कि कार्ट मूविंग स्टार्ट कर देगा तो इन दोनों की मिलाकर वेलोसिटी क्या रहेगी, ये हमें बताना है। तो देखो ये था मास किसका, गर्ल का, उसे हमने कंसिडर कर लिया एम वन। ये मास किसका आ गया, कार्ट का, उसे एम टू। ये गर्ल की इनिशियल वेलोसिटी और ये कार्ट की इनिशियल वेलोसिटी। अब जंप होने के बाद दोनों साथ में मोशन कर रहे हैं। जंप होने के बाद जब गर्ल क्या हो गई, इस कार्ट के ऊपर आ गई, तो कार्ट और गर्ल दोनों क्या कर रहे हैं, साथ में मोशन कर रहे हैं, साथ में मोशन कर रहे हैं, मतलब ये दोनों मिलकर एक बॉडी बन गए। ये दोनों मिलकर एक बॉडी बन गए क्योंकि इन दोनों की वेलोसिटी अब क्या हो गई, सेम। तो आफ्टर जंपिंग इन दोनों का टोटल मास वो हम कितना कंसिडर कर लेते हैं, M, M is equal to कितना रहेगा, M one plus M two. इन दोनों का मिलाकर जो मास है वो हमने कितना कंसिडर किया, एम। एम की वैल्यू कितनी रहेगी, M one plus M two. तो एम वन की वैल्यू कितनी है, forty kilogram plus M two की वैल्यू कितनी है, थ्री के जी। तो फोर्टी प्लस थ्री कितना हो जाएगा, फोर्टी थ्री के जी। अब ये दोनों साथ में क्या कर रहे हैं, मोशन कर रहे हैं, साथ में मूवमेंट कर रहे हैं। तो इनकी जो फाइनल वेलोसिटी है वो हमने कितनी कंसिडर कर ली, इनकी फाइनल वेलोसिटी हमने कंसिडर कर ली कितनी है, वी। तो हमें ये फाइनल वेलोसिटी ही कैलकुलेट करनी है। हमें क्या करना है, ये फाइनल वेलोसिटी कैलकुलेट करनी है। तो उसके लिए हम किसका यूज़ करेंगे, law of conservation of momentum, कि अगर यहाँ पर कोई एक्सटर्नल फोर्स नहीं है, देखो ये क्या बोल रहा है, there is no external unbalanced force working on this horizontal direction, कि इस हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में कोई भी अनबैलेंस्ड एक्सटर्नल फोर्स नहीं है। तो हमें पता है कि जब भी कोई अनबैलेंस्ड एक्सटर्नल फोर्स नहीं है तो क्या होता है, बिफोर और आफ्टर जो मोमेंटम है वो कैसा रहेगा, इक्वल रहेगा। तो इन दोनों के इंटरेक्शन में आने से पहले और इन दोनों के इंटरेक्शन में आने के बाद दोनों टाइम जो टोटल मोमेंटा है वो कैसा रहेगा, इक्वल। तो total momenta, total momenta बिफोर इंटरेक्शन, ठीक है, बिफोर इंटरेक्शन, कि इन दोनों के इंटरेक्शन में आने से पहले मोमेंटम कितना था। तो देखो momentum of girl plus momentum of cart, तो गर्ल का मोमेंटम कितना रहेगा, M one U one plus cart का मोमेंटम, तो कार्ट का मोमेंटम, मोमेंटम क्या होता है, मास इनटू वेलोसिटी। तो ये इस कार्ट का मास कितना है, एम टू, और कार्ट की वेलोसिटी कितनी है, you to. तो ये क्या आ गया, मास मोमेंटम ऑफ गर्ल, और ये क्या है, मोमेंटम ऑफ कार्ट। तो ये आ गया total momenta, girl plus cart, ठीक है। अब इन सभी की वैल्यू पुट कर देते हैं। तो एम वन, एम वन की वैल्यू कितनी है, forty K G into U one, U one की वैल्यू कितनी है, फाइव मीटर पर सेकंड, तो यहाँ लिख देता हूँ five metre per second plus M two, M two की वैल्यू कितनी है, थ्री के जी, तो यहाँ मैंने लिख दिया three K G into U two, U two की वैल्यू कितनी है, ज़ीरो, क्योंकि cart stationary in initially stationary condition में रेस्ट में है, तो ये हो गया ज़ीरो। तो ये थ्री में ज़ीरो से मल्टीप्लाई करेंगे तो वो तो कितना हो जाएगा ज़ीरो, फोर्टी में फाइव से मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना आ जाएगा टू टू हंड्रेड। इसको मैं दे देता हूँ इक्वेशन नंबर फर्स्ट। तो ये तो टोटल मोमेंटा है बिफोर इंटरेक्शन। अब हम टोटल मोमेंटा निकालेंगे आफ्टर इंटरेक्शन। तो टोटल मोमेंटा क्या निकाल रहे हैं अब हम, टोटल मोमेंटा। मोमेंटा क्या होता है, प्लूरल ऑफ मोमेंटम। दो मोमेंटम है तो उन दोनों का प्लूरल को हम क्या बोलेंगे, मोमेंटा। तो टोटल मोमेंटा आफ्टर इंटरेक्शन क्या निकाल रहे हैं हम, टोटल मोमेंटा आफ्टर इंटरेक्शन। आ रहा है ना समझ में, सो तो नहीं गए, ठीक है। तो हमें क्या निकालना है, टोटल मोमेंटा आफ्टर इंटरेक्शन। तो इंटरेक्शन के बाद, तो इंटरेक्शन के बाद ये दोनों साथ में मूवमेंट कर रहे हैं, तो टोटल इन दोनों का मिलाकर मास कितना है, एम। तो टोटल मास कितना है, एम, और इन दोनों की वेलोसिटी भी साथ में दोनों मूवमेंट करेंगे तो इन दोनों की वेलोसिटी कितनी हो गई, वी। तो एम वी, एम की वैल्यू कितनी है, फोर्टी थ्री, तो यहाँ मैंने लिख दिया फोर्टी थ्री, और जो वी है वो तो हमें कैलकुलेट करना है, इसको हम दे देते हैं इक्वेशन नंबर सेकंड। अब law of conservation of momentum क्या कहता है कि टोटल मोमेंटा बिफोर कोलाइजन और before interaction will be equal to total momenta after interaction, कि इंटरेक्शन से पहले और इंटरेक्शन के बाद दोनों टाइम जो मोमेंटा है वो कैसा रहेगा, इक्वल। तो इन दोनों मोमेंटा को हम क्या कर देते हैं, इक्वल पुट कर देते हैं। तो हमारे पास क्या आ जाएगा, from equation second and first forty three V is equal to two hundred. हमारे पास क्या आ जाएगा, जो फोर्टी थ्री वी है, इस फोर्टी थ्री वी को हम टू हंड्रेड के इक्वल पुट कर दिया, क्योंकि ये आफ्टर इंटरेक्शन के आफ्टर मोमेंटा है और ये इंटरेक्शन से पहले का मोमेंटा है, तो दोनों को इक्वल पुट कर दिया। फोर्टी थ्री इधर मल्टीप्लाई में है, इक्वल टू के उधर जाएगा तो डिवाइड में हो जाएगा, तो हमारे पास v की वैल्यू कितनी आ जाएगी, v is equal to two hundred upon forty three. अब टू हंड्रेड से फोर्टी थ्री को डिवाइड करेंगे तो हमारे पास वैल्यू आ जाएगी फोर पॉइंट सिक्स फाइव, और ये क्या है, वेलोसिटी है, तो वेलोसिटी की ऐसा यूनिट क्या होती है, मीटर पर सेकंड। तो हमें क्या निकालना था, इन दोनों का क्या निकालना था, what is her velocity as the cart start moving. ये कार्ट मूविंग स्टार्ट कर दे तब इनकी वेलोसिटी क्या आएगी। तो हमें देखो ये वेलोसिटी पॉजिटिव आई है, पॉजिटिव आई है मतलब गर्ल जिस डायरेक्शन में मोशन कर रही थी, ये जो कार्ट है, कार्ट और गर्ल आफ्टर इंटरेक्शन भी उसी डायरेक्शन में मोशन करेंगे, क्योंकि हम हमेशा हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में लेफ्ट टू राइट अगर हमने क्या लिया है पॉजिटिव, तो अगर आंसर भी पॉजिटिव आ रहा है मतलब दोनों की वेलोसिटी कैसी है सेम, बिफोर इंटरेक्शन और आफ्टर इंटरेक्शन दोनों की डायरेक्शन कैसी है सेम। तो हमें क्या कहा था, देखो हमारे पास थी एक गर्ल, वो गर्ल क्या कर रही थी, उसका मास था 40 केजी, वो क्या कर रही थी, मोशन कर रही थी कितनी वेलोसिटी से, 5 मीटर पर सेकंड की वेलोसिटी से। एक कार्ट था वो स्टेशनरी कंडीशन में था, उसका मास कितना था 3 केजी, स्टेशनरी कंडीशन में, इसलिए उसकी वेलोसिटी कितनी थी 0। तो हमें बताना है कि जब गर्ल इस पर जंप हुई तो आफ्टर इंटरेक्शन इन दोनों की वेलोसिटी, इन दोनों की मिलाकर वेलोसिटी कितनी हो जाएगी। तो जब ये दोनों इंटरेक्शन हो जाएगा तो दोनों मिलकर एक बॉडी बन जाएगी, तो उस बॉडी का मास कितना रहेगा M one plus M two, कितना आ गया 43। हमें बताना है आफ्टर इंटरेक्शन की वेलोसिटी मतलब वी की वैल्यू कैलकुलेट करना है। तो हमने क्या निकाला, टोटल मोमेंटम बिफोर इंटरेक्शन, तो momenta, momentum of girl plus momentum of cart, तो वो कितना आ गया हमारे पास 200, उसको दिया इक्वेशन नंबर फर्स्ट। फिर हमने क्या निकाला, टोटल मोमेंटा आफ्टर इंटरेक्शन, तो इंटरेक्शन के बाद मोमेंटा कितना हो जाएगा, mass into velocity, total mass कितना है 43 और टोटल वेलोसिटी कितनी है वी, तो एम वी, तो एम की वैल्यू 43, तो 43 वी इसको दे दिया इक्वेशन नंबर सेकंड। अब हमने क्या कहा, law of conservation of momenta से कि जो मोमेंटम है बिफोर इंटरेक्शन और आफ्टर इंटरेक्शन दोनों इक्वल रहेगा, तो दोनों को इक्वल पुट कर दिया। 43 इधर मल्टीप्लाई में था, इधर आकर डिवाइड में आ गया, तो 200 से 43 का हमने डिवाइड किया तो हमारे पास आंसर कितना आया, हमारे पास आंसर आया 4.65 मीटर पर सेकंड। तो यही हमारी क्या है, वेलोसिटी है किसकी, गर्ल और कार्ट की आफ्टर इंटरेक्शन, और यही हमें कैलकुलेट करना था। तो आज की वीडियो में इतना ही, नेक्स्ट वीडियो में हम नेक्स्ट टॉपिक पढ़ेंगे। बाय।